सबी लोग जिम में ट्रेनिंग और वर्काउट कर रहे हैं लेकिन कितने लोग उनके फिटनेस गोल को प्राप्त करते हैं आपको उन्हें गिनने की भी आवशक्ता नहीं है बेशायद बहुत ही कम है मुहमद अली ने एक बार कहा था मुझे ट्रेनिंग के हर मिनट से नफरत होती थी लेकिन मैंने खुद से कहा छूड़ो मत अभी कुछ पीडा सहन करो और अपने बाकी जीवन को एक चैंपियन के रूप में जीओ सफल लोग पसीने, दर्द, संखर्ष और कड़ी मेहनत से बने होते हैं लोग एक दिन में सफल नहीं होते वे हर दिन इसे करने में सफल होते हैं जब तक कि वो इसे प्राप्त नहीं कर लेते हैं आपको पता होना चाहिए कि आप कौन बनने वाले हैं इससे पहले कि आप वो व्यक्ति बन जाएं इससे पहले कि आप इसे अपनी reality में ला सकें आपको ये स्पस्ट रूप से जानना होगा कि आप क्या हासिल करना चाहते हैं यदि आप इसे envision नहीं कर सकते अगर इस पर विश्वास नहीं कर पाते हैं तो आप इसे कभी नहीं देख पाएंगे आप कभी भी ऐसा नहीं कर सकेंगे मैं समझ सकता हूँ अगर आप average जीवन जीना चाहते हैं तो ये बिल्कुल ठीक है आप अपने पैर जमीन पर रख सकते हैं लेकिन यदि आप उची उडान भरना चाहते हैं यदि आप महान चीजे हासिल करना चाहते हैं तो आपको न केवल 100% efforts करने होंगे बल्कि आपको ये भी commit करना होगा कि आप इसे प्राप्त करने तक कभी छोड़ कर नहीं जाएंगे केवल जो विश्वास करते हैं कुछ भी हो सकता है वे ही चीजों को हासिल कर सकते हैं यदि आप अपने जीवन को अच्छे में बदलना चाहते हैं तो आपको अपनी सारी समस्याओं से अपने दिमाग को दूर करने की ज़रूरत है अपने दिमाग को उसकी सभी limitations से मुत करें और अपने जीवन में आप जो परिणाम चाहते हैं उन पर focus करें सोचों कि आप कहां पहुँचना चाहते हैं अपने इच्छित चीजों की हर एक detail lists के बारे में सोचे खुद से पूछें कि आप कहां जाना चाहते हैं क्या ये आपके लिए बहुत महत्पूर्ण है अपने limitations पर focus ना करें जो चीजें आपको पकड़ कर रोक रही हैं बिल्कुल इसी बात पर आपका focus होना चाहिए कि जहां आपको होना चाहिए उसके लिए आपको क्या करना होगा याद रखें परिणाम प्राप्त करने के लिए आपको हर दिन इसके लिए काम करना होगा करना कर दो यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद इस वीडियो को पसंद करें, शेर करें और कमेंट करें हमारे चैनल के और वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें भन्यवाद